नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने वाले हैं अपने नए Credit Card को। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पास है HDFC Bank का Paytm credit card. तो दोस्तों ये एक तरह का Credit Card है और इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। तो दोस्तों इस कार्ड को मैंने कैसे अप्लाई किया था, कितना टाइम लगा था और ये कैसे मेरे घर पे आया था और इसका लिमिट कितना है, क्या कुछ बेनिफिट है, सारा कुछ आज मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। साथ में दोस्तों अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि दोस्तों आप में से 90% लोग वीडियो को देखते तो जरूर हो लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हो। तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और जानते हैं इसके बेनिफिट्स। दोस्तों इस तरह का कुछ हमारा HDFC Paytm bank का Credit Card का पूरा इन्वेलप आता है। तो इसमें आप लोग देख सकते हो पीछे से HDFC Bank की टेपिंग करी हुई है और आगे में यहाँ पे लोगो और यहाँ पे हमारा एड्रेस डिटेल्स होता है। तो बेसिकली ये जो कार्ड है मेरे ब्रदर के नाम पर आया, तो मेरे भाई का ये Credit Card है। तो कार्ड की पूरी पैकिंग अच्छी होती है, तो कोई भी हमें Credit Card वगैरह मिलता है तो आप ये इंश्योर करना कि वो पूरी तरीके से सील पैक हो, इसका सील पैक ब्रेक नहीं होना चाहिए। तो पूरी देख सकते हो आप यहाँ पर टेपिंग भी करी हुई है। तो चलिए मैं इसको यहाँ से फाड़ लेता हूँ, ठीक है, और मैं इसकी अनबॉक्सिंग करके आप लोगों को दिखाता हूँ। तो यहाँ से मैं इसको फाड़ के और इसके डॉक्यूमेंट्स को मैं निकाल लेता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो शायद ये अंदर से चिपक गया हुआ है, इसलिए ये बाहर नहीं निकल रहा है, शायद ग्लू के वजह से ये चिपक गया है। तो कोई नहीं, थोड़ा थोड़ा करके हम लोग निकाल लेते हैं, कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह इसके अंदर होंगे। तो देख सकते हो ये पूरे अच्छी तरीके से हमारा चिपक गया है, सारे डॉक्यूमेंट्स इसके बाहर नहीं आ रहे हैं, काफ़ी चिपक गया हुआ है, अंदर में गम लग गया था। ओके, तो देख सकते हो यहाँ पे गम वगैरह लग गया था, उसमें ये हमारा चिपक गया, थोड़ा हमारा फट भी गया है। तो पूरा इन्वेलप हमने खाली कर दिया, इसके अंदर अब कुछ भी नहीं है, सिर्फ ये इन्वेलप इन्वेलप है। तो HDFC Bank एक बहुत ही इस तरह का हमें बुकलेट वगैरह प्रोवाइड कर देता है, बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशंस यहाँ पे चिपका देता है। तो इसको फेंकना नहीं है, इसको हमें पढ़ना है, ये काफ़ी यूज़फुल है हमारे लिए, ठीक है। मोस्टली एक मैं बात बताना चाहूँगा, ये सिर्फ HDFC Bank ही है जो हमें इस तरह का इतना इन्वेलप देता है, बाकी अदर बैंक वगैरह कुछ भी हमें नहीं देते। मैं कई सारे कार्डों की अनबॉक्सिंग कर चुका हूँ, तो ये हमको नहीं मिलता है बाकी कार्ड के मुकाबले। उसके बाद यहाँ पर हमें मिला है, इसको मैं साइड रख देता हूँ। एक हमें यहाँ पे मिला है to generate four pin of your HDFC bank credit card follow any of below, ठीक है। तो यहाँ पे पूरा यहाँ बताया हुआ है किस तरीके से हम हमको अपना पिन वगैरह जनरेट करना है, पूरा यहाँ पे प्रोसेस बताया हुआ है। यहाँ पे इंग्लिश में बताया हुआ है, पीछे में आपको हिंदी में बताया हुआ है। तो इसके ऊपर मैं आपको डिटेल में एक वीडियो लेकर के आऊँगा, उस वीडियो का लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, कैसे आपको पिन जनरेट करना है वो मैं आपको करके भी लाइव प्रूफ दिखाऊंगा, ठीक है। तो पूरा ये पिन जनरेट करने का यहाँ पे प्रोसेस बताया हुआ है, इसको भी मैं यहाँ पे साइड रख देता हूँ। फिर यहाँ पे कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस कोड्स वगैरह दिए हुए हैं, फ़ोन वगैरह कस्टमर केयर के नंबर।
उसको भी मैं साइड में रख देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं important notification about your new HDFC bank credit card. तो कुछ यहाँ पे नोटिफिकेशंस वगैरह दे रखे हैं इंपॉर्टेंट, जैसे कि आप ईवा पे चैट कर सकते हो जो कि डिजिटल असिस्टेंट है HDFC Bank का, तो यहाँ पे जाकर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। साथ में व्हाट्सअप बैंकिंग के लिए भी यहाँ पे दिया हुआ HDFC Bank वालों ने अपना नंबर, और साथ में यहाँ पे नेट बैंकिंग भी करने का पूरा प्रोसेस आपको यहाँ पे बताया हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे आपको पूरा डिटेल में दिया हुआ है, साथ में कैसे इनेबल कैसे कर सकते हो आप लोग ऑनलाइन ट्रांजेक्शन वगैरह, वो पूरा यहाँ पे प्रोसेस आप इससे भी कर सकते हो। फिर यहाँ पे HDFC bank credit card card members agreement भी यहाँ पे दिया हुआ है, ये भी काफ़ी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, यूजलेस है। ओके, अब यहाँ पे देखो आ क्विक स्टार्ट, <clears throat> ठीक है। तो यहाँ पे step by step guide to activate your Paytm HDFC bank digital credit card and enable advance features, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे Credit Card के सारे फीचर्स वगैरह क्या कुछ है वो इसके अंदर हमें बताया हुआ है, कैसे हमें क्विक स्टार्ट करना है, ठीक है। तो इसको मैं खोल के आपको दिखाता हूँ। ओके, तो सबसे पहले यहाँ बताया हुआ है एक्टिवेट your card, card को कैसे एक्टिवेट करना है, generate pin in any these of following, ठीक है। तो आपको कैसे पिन जनरेट करना है वो पूरा एक प्रोसेस यहाँ पे बताया हुआ है। सबसे पहले आपको इस नंबर पे डायल करना है eight one six zero two double six zero triple three पे, इस पर आप डायल करके भी कर सकते हो, या फिर HDFC Bank के नेट बैंकिंग से भी कर सकते हो, या फिर आप HDFC Bank के मोबाइल बैंकिंग ऐप से भी आप कर सकते हो। ये पूरा प्रोसेस आपको यहाँ दिया है, क्यू आर कोड को स्कैन करके आप ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो। तो ये पूरा मैनुअल प्रोसेस आपको यहाँ पे बताया हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे आप व्हाट्सअप आप बैंकिंग भी यहाँ पे दिया हुआ है, ये नंबर आप सेव कर सकते हो, तो इससे आपका व्हाट्सअप बैंकिंग भी स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। ईवा का भी यहाँ पे दिया हुआ है। इसके बाद आपको व्हाट्सअप बैंकिंग दिया हुआ है, नेट बैंकिंग दिया हुआ है। थर्ड में आपको enable online for e commerce uses, वो भी आपको इसमें ई कॉमर्स यूजेस वगैरह भी आप यहाँ पे कर सकते हो, इनेबल कर सकते हो अपनी प्रॉपर्टीज़ के हिसाब से। जैसे आपको जो सा ट्रांजेक्शन करना है, लाइक मुझे वाईफाई वाला ट्रांजेक्शन करना है तो उसको मैं ऑन कर सकता हूँ, कि Paytm विड्रॉल करना है, कैश विड्रॉल करना है तो उसका आप ऑन कर सकते हो। ऑनलाइन ट्रांजेक्शन वगैरह ऑन ऑफ आप सभी मेथड से कर सकते हो, चाहे आप ईवा से भी कर सकते हो, व्हाट्सअप से भी कर सकते हो, और H D F C net banking से भी कर सकते हो, ऐप से भी कर सकते हो। तो ये चीज़ें यहाँ पे बताई हुई हैं। उसके बाद आ जाते हैं यहाँ पे, तो हाँ, मैं पहले कार्ड के डिटेल्स वगैरह हिडन कर देता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो आ, ये जो Paytm HDFC Bank का Credit Card है मेरे ब्रदर के नाम पर आया हुआ है, तो यहाँ पे दिया हुआ है। इसके बाद आ, यहाँ पे उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो Paytm का जो Credit Card है वो यहाँ पे देख सकते हो, Paytm HDFC Bank, मेरे ब्रदर का नाम साथ में मेरे फादर का नाम यहाँ पे शो ऑफ किया हुआ है, ठीक है। तो कुछ यहाँ पे हमें एड्रेस वगैरह मिल जाता है। और उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इधर, उसके बाद हमें यहाँ पर एक ये मिलता है Paytm HDFC bank contactless credit card guide. तो यहाँ पे पूरा एक मैनुअल बताया हुआ है कैसे आप ट्रांजेक्शन वगैरह को ऑन ऑफ कर सकते हो, कैसे अपने कार्ड को एक्टिवेट कर सकते हो, वो पूरा यहाँ पे आपको प्रोसेस बताया हुआ है। साथ में इसके बेनिफिट्स वगैरह है और HDFC bank contactless credit card क्या है, सारा कुछ क्वेश्चन एंड आंसर्स आपको इसको आप पढ़ सकते हो, डिटेल में आपको सारा कुछ यहाँ पे बताया हुआ है। उसके बाद हमारा एक मेन जो हेड होता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर। ओके, तो सबसे जो हमारा मेन होता है वो हमारा ये लेटर्स होता है। मैं इसको थोड़ा हिडन करके लाता हूँ। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो एक हमें लेटर मिलता है जो कि Paytm HDFC bank credit card का होता है। तो यहाँ पे ऊपर में लोगो है, देन उसके बाद ये मेरे कार्ड मेरे ब्रदर के नाम पर है तो मेरे ब्रदर का यहाँ पे नाम यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। साथ में दोस्तों ऊपर आपको यहाँ पे मिल जाता है Credit Card का लिमिट और Credit Card का नंबर्स वगैरह। तो देख सकते हो मेरे को जो Credit Card लिमिट असाइन हुई है, वो मेरे को जो लिमिट असाइन हुई है वो है बीस हज़ार लिमिट मेरे को मिला हुआ है। तो इस कार्ड की जो लिमिट है वो है बीस हज़ार। आप बीस हज़ार तक का इसको यूज़ कर सकते हो, लेकिन आपको इसका बिल भी भरना होगा। तो कभी भी कोई भी कार्ड अगर आप यूज़ करते हो तो आप लिमिट के ऊपर ना भागें, जितनी आप यूज़ करते हो उतना आपको बिल भी पे करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अगर हम आते हैं तो यहाँ पे देख सकते हो अमेजिंग रिवॉर्ड्स एवरी टाइम। तो यहाँ पे जो आपको रिवॉर्ड्स मिलते हैं वो एवरी टाइम आपको रिवॉर्ड्स मिलते हैं। Dear card member, your HDFC bank credit card is here, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो मैं यहाँ पे हमारा कार्ड यहाँ पे दिया हुआ है, तो मैं ज़रा इसको उखाड़ के भी आपको दिखाता हूँ इसके क्या क्या बेनिफिट्स हैं, वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो मैं पहले इसकी टेपिंग हटा दी है। तो चलिए यहाँ पे हम बात करते हैं कार्ड के बेनिफिट्स की। तो unlock benefits on bill payment, shopping and more. तो सबसे पहला जो बेनिफिट है यहाँ पे आप देख सकते हो three percent cashback on movies and recharge on Paytm app. अगर आप Paytm ऐप से मूवीज़ की टिकट वगैरह बुक करते हो या फिर रिचार्ज वगैरह यूज़ करते हो तो आपको तीन परसेंट कैशबैक अनलिमिटेड मिलेगा, लाइफ टाइम मिलेगा। दूसरा जो बेनिफिट है यहाँ पे two percent cashback on all other spend on Paytm. यहाँ पे आपको दो परसेंट कैशबैक मिलेगा, चाहे आप Paytm पे कहीं भी स्पेंड करोगे तो आपको दो परसेंट का कैशबैक मिलना मिलना है। लो कॉस्ट ईएमआई आपको मिलेगी, लॉस्ट कार्ड लाइबिलिटी कवर आपको मिल जाएगा तीस तीन लाख तक का। यहाँ पे अगर आपका कार्ड गुम जाता है तो आप जो क्लेम अमाउंट कर सकते हो वो आपको तीन लाख तक का मिल जाएगा। इसके अलावा गिफ्ट वाउचर्स वगैरह आपको मिलेंगे, माई इंस्टॉल आपको मिलेगा। साथ में यहाँ पे जो आपको अप टू जो बेनिफिट्स मिल रहे हैं वो Paytm फर्स्ट बेनिफिट जो है वो पचहत्तर हज़ार का आपको यहाँ पे बेनिफिट मिल रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसकी ज्वाइनिंग फीस और एनुअल फीस की अगर मैं बात करूँ तो no first year fee on spending thirty thousand. अगर आप तीस हज़ार तक का ट्रांजेक्शन करोगे तो फर्स्ट ईयर आपका फ्री हो जाएगा, आपको कोई भी यहाँ पे एनुअल फीस वगैरह चार्ज वगैरह नहीं मिलेगा। लेकिन इसका जो ड्यूरेशन है वो नब्बे दिनों का है, नब्बे दिनों के अंदर आपको तीस हज़ार इस पर स्पेंड करने पड़ेंगे।
उसके अलावा no renewal fee on spending पचास हज़ार ऑन ई एम आई। अगर आप बारह महीने के अंदर अगर आप पचास हज़ार स्पेंड कर देते हो तो आपका जो पचास इस पर जो हमारा रिन्यूअल फीस होगा वो भी हमारा नहीं लगेगा, तो बिल्कुल भी ये फ्री हो जाएगा। यानी कि कुल अगर आप पचास हज़ार एक साल के अंदर स्पेंड कर देते हो तो ये कार्ड आपको लाइफ टाइम फ्री रहेगा। इस पर कोई भी आपको ना तो ज्वाइनिंग फीस लगेगी ना आपको एनुअल फीस लगेगी। तो ये इस कार्ड के बेनिफिट्स हैं। साथ में पीछे में आपको चैट बैंकिंग के लिए भी यहाँ पे नंबर दिया हुआ है। एक बार मैं आपको कार्ड का लुक दिखा देता हूँ किस तरह का हमारा कार्ड होता है। तो यहाँ पर देख सकते हो कार्ड पे कुछ इस तरह का रहेगा। सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हो अटेंडेंस, अर्जेंट अटेंडेंस ऑन यहाँ पे रिक्वेस्टेड। तो अब मैं आपको कार्ड का एक बार लुक दिखा देता हूँ किस तरह का कार्ड है। तो यहाँ पे देख सकते हो अर्जेंट अटेंडेंस रिक्वेस्ट। तो यहाँ क्या लिख रखा है ये, अटेंशन, आ जाओ, क्या हुआ, चुपचाप रहना। तो एक बार मैं आपको कार्ड का लुक दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो कार्ड का लुक कुछ इस तरह का है। इस पर एक स्टिकर भी लगा हुआ है, अर्जेंट अटेंडेंस रिक्वेस्ट यहाँ पे किया हुआ है कि activate your card within thirty days to avoid closure due to insect. जब ये कार्ड आपके पास डिलीवर हो जाता है तो अगले तीस दिनों के अंदर आपको इसको एक्टिवेट कर लेना है। तो इसलिए activate your card through any of the following. तो आप जैसे कि मैंने बताया था आप इसको किसी भी तरीके से एक्टिवेट कर सकते हैं, सारे प्रोसेस आपको दिया हुआ है। साथ में अगर आपको पिन जनरेट करना है तो आप इस नंबर पर कॉल करके भी पिन जनरेट कर सकते हो, ठीक है। और अगर आपको give a miss call on इस नंबर पर, ठीक है, तो जो भी मर्चेंट वगैरह है, जो भी आपको ट्रांजेक्शन वगैरह करना है, यहाँ पे भी आप मिस कॉल करके अपनी जानकारी पा सकते हो। तो देख सकते हो यहाँ पे पूरा प्रोसेस अगर आपको करने के लिए यहाँ पे एक क्यू आर कोड भी दिया है, इसको स्कैन करके आप Paytm जो एच डी एफ सी का बैंक का ऐप वगैरह है वो भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। तो मैं इस स्टिकर को हटा के आपको दिखाता हूँ। तो ये देख सकते हो स्टिकर मैंने हटा दिया है। तो कार्ड का लुक कुछ इस तरह का है, क्योंकि ये Paytm HDFC bank का कार्ड है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे नाम भी मेंशन किया हुआ है, ठीक है, इस तरह का लुक है। और थोड़ा ये अगर मैं बात करूँ तो रेनबो कलर का ये शाइन भी कर रहा है, वो ये आप यहाँ पे देख सकते हो, अलग अलग कलर में शाइन हो रहा है। इसके अलावा पीछे में कार्ड के सारे डिटेल्स जो है वो पीछे में होते हैं, वो आप इस तरह के यहाँ पे देख सकते हो। पीछे में Paytm HDFC bank mention किया हुआ है, साथ में वीज़ा कार्ड है और यहाँ पे वाईफाई का साइन भी दिया हुआ है। और पीछे में आपको कार्ड नंबर, एक्सपायरी डेट वगैरह सब कुछ आपको पीछे में दिया हुआ है, सीवीवी भी आपको पीछे मिलता है। तो कुछ इस तरह का कार्ड का लुक है। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तो अभी के लिए गुड बाय।
दोस्तों अगर आप भी इस Credit Card के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप लोग उस लिंक पे क्लिक करके अप्लाई कर सकते हो। साथ में दोस्तों अगर आप एक lifetime free credit card बनवाना चाहते हो तो कुछ मेरे best lifetime free credit card है जिनका मैं यूज करता हूं, उन सभी के लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो मैं मिलता हूं एक नए वीडियो में, तो अभी के लिए गुड बाय, जय हिंद।